mutual fund SIP एक बहुत बड़ा SCAM है। ये मैं नहीं, आप बोलेंगे अगर आपने आज के इस वीडियो में बताए गए तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट का ध्यान नहीं रखा तो। आप में से कुछ लोग हो सकता है कि ये लाइन बोले एक साल बाद, कुछ हो सकता है दो साल बाद बोले और कुछ हो सकता है चार साल बाद बोले, पर मेरी बात का विश्वास करिए, अगर आपने इस वीडियो में बताए गए तीन पॉइंट्स का ध्यान नहीं रखा, कभी ना कभी आप ये बात बोलने ही वाले हैं। अभी आपके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन, सीधा आप कमेंट बॉक्स में जा सकते हैं, बिना वीडियो को देखिए कमेंट करिए, अनंत आपका थंबनेल हमें समझ नहीं आया, हमें आपका टाइटल समझ नहीं आया, आप क्या कहना चाहते हो हमें बिल्कुल समझ नहीं आया और हमें बिल्कुल अच्छा भी नहीं लगा, मैं आपको नहीं रोकूंगा। हाँ तो आप रोक सकते भी नहीं हो, हमारा फोन हमारी मर्जी, कुछ भी कमेंट करेंगे, आप कौन हो रोकने वाले। हाँ हाँ मैं समझ गया, अगर तुम कैटेगरी वन में हो तो मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकता। और कैटेगरी टू आपके पास सिंपल सा ऑप्शन आता है, एक बार इस वीडियो को पूरा देखिए और गारंटी मेरी कि वीडियो खत्म होने के बाद इतने सारे एजुकेशनल पॉइंट्स आपको मिलेंगे कि आप खुद कहेंगे कि अनंत मजा आ गया। साथ ही साथ SIP को एक्चुअली यूज करते कैसे है वो भी आपको समझ आएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तीन सिंपल से पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट से शुरुआत करते हैं। आपके पास मैं एक क्वेश्चन पुट अप कर रहा हूं। सपोज करते हैं आपने पहले दिन 100 मीटर का डिस्टेंस कवर करा, सेकेंड डे पे डे वन जितना डिस्टेंस करा था यानी कि 100 मीटर, उसको डबल कर दिया और 200 मीटर का डिस्टेंस को कवर किया। थर्ड डे जितना आपने ट्रैवल किया था डे टू पे उसको डबल कर दिया और उतना ट्रैवल करा यानी कि 400 मीटर। हर दिन आप प्रीवियस डे के कंपैरिजन में डबल डिस्टेंस करते जा रहे हैं कवर। हाइपोथेटिकली पूरी दुनिया का चक्कर आप कितने दिनों में लगा लेंगे मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। पूरी दुनिया का इक्वेटोरियल सर्कमफ्रेंस है 40,075 किलोमीटर्स। 19 दिन ट्रैवल करने के बाद और 19 दिन तक रेगुलरली डबल डिस्टेंस ट्रैवल करने के बाद as compare to previous day आप कवर कर चुके होंगे 39,321 किलोमीटर्स। यानी कि जैसे ही 20वां दिन स्टार्ट होगा और जैसे ही थोड़ा सा डिस्टेंस कवर करेंगे पूरी दुनिया का चक्कर आप लगा चुके होंगे। सिर्फ 20 दिनों में आप पूरी दुनिया का चक्कर लगा सकते हैं हाइपोथेटिकली, अगर आप सिर्फ 100 मीटर से स्टार्ट करें और हर दिन अपने डिस्टेंस को डबल करते जाए तो। अब आप एक बार सोच के देखिए कि अनंत 20 दिन में पूरी दुनिया कवर हो रही है, हम थोड़ा सा चेंज करते हैं, हमारे पास 20 दिन का टाइम नहीं है, हम तो सिर्फ 10 दिन ट्रैवल करेंगे, देखते हैं कहां तक पहुंचते हैं। आप अपना आंसर को कमेंट कीजिएगा, 10 दिन ट्रैवल करने के बाद आप कहां तक पहुंचेंगे सोच के देखिए। आप सिर्फ ट्रैवल कर पाएंगे 77 किलोमीटर्स, एक शहर से दूसरे शहर भी नहीं पहुंच पाएंगे। और दूसरी जगह अगर आप इलेवेंथ डे से लेके ट्वेंटियथ डे तक की पूरी जर्नी कंप्लीट करते हैं आप पूरी दुनिया का चक्कर लगा देंगे।
यही होता है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। मतलब ये कि जो आपके एक्चुअल रिटर्न्स है, जो सेकेंड हाफ होता है, वहां पे मेजरली एक्यूमुलेट होते हैं। इनिशियली क्या होता है, हमारे पास कई बार इच्छा होती है कि हमने mutual fund SIP करी है 20 साल की, पर जैसे ही हमें रिटर्न्स थोड़े से कम दिखते हैं, हम कहते हैं कि क्या जरूरत है इस mutual fund SIP की, क्या ही फर्क पड़ गया, अननेसेसरी हमने एडिशनल रिस्क ली। इसके लिए मैं आपको लाइव एग्जाम्पल फिगर्स के साथ भी देता हूं, आप यहां पे चेकआउट करिएगा। सबसे पहले सपोज करते हैं आपने टेन थाउजेंड रुपीज पर मंथ की SIP करी है, ट्वेल्व परसेंट का सीएजीआर रिटर्न है आपका, ये मैंने अभी अज्यूम किया है, इतना आपको मिल जाएगा, ये हम अज्यूम करके कैलकुलेशन कर रहे हैं। अगर हम पांच साल तक रेगुलरली इन्वेस्ट करते हैं तो आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट की वैल्यू होती है six lakh rupees. Total end value with twelve percent returns आपकी हो जाती है eight lakh eleven thousand and thirty six rupees, मतलब आपका प्रॉफिट रफली होता है टू लाख इलेवन थाउजेंड के आसपास का। सपोज करते हैं आपने पांच साल की जगह दस साल तक अपनी जर्नी पूरी करी, आपने अपना टाइम डबल किया और आपका प्रॉफिट दो लाख से डबल नहीं होगा, पांच गुना हो जाएगा और आपके प्रॉफिट की वैल्यू पहुंच जाएगी दस लाख चालीस हजार पे। ये होती है कंपाउंडिंग। आपने अपना टाइम डबल करा और प्रॉफिट आपका पांच गुना हो गया। अगर मैं दस साल से बीस साल पे चले जाता हूं, मतलब मैंने वापस से दस साल के कंपैरिजन में अपना टाइम डबल कर दिया और मेरा प्रॉफिट हो जाएगा 6.7 टाइम्स, यानी कि दस लाख से सीधा सीधा प्रॉफिट पहुंच जाएगा 67 लाख के भी ऊपर का। यह होता है पावर ऑफ कंपाउंडिंग। आप टाइम डबल करते हो और आपका प्रॉफिट डबल नहीं, एक एक्स्ट्रा मल्टीपल के साथ मल्टीप्लाई होता है। इसीलिए आपको हमेशा अपने टाइम होराइजन पे बने रहना जरूरी है। तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल बाद आपको लग सकता है कि यार ये SIP तो एक SCAM है, मैंने गलत किया SIP करके। अगर आप तीन चार साल बाद या फिर दो तीन साल बाद SIP को बोलने वाले कि SIP SCAM है, तो इससे अच्छा है कि आप SIP को स्टार्ट ही ना करें। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि अगर आपने सपोज करते हैं दो साल बैड एक्सपीरियंस लेने के बाद SIP स्टार्ट करी, आप अपनी नेक्स्ट जनरेशन को बताओगे कि भाई SIP SCAM है, दूर रहना भैया इस SIP से, और वो अननेसेसरी आपकी इस गलत सोच को सही करने में दस साल अपनी फाइनेंशियल लाइफ के वेस्ट कर चुके होंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये था पहला पॉइंट कि power of compounding later half में अच्छी तरीके से काम करती है। Second important point, equity SIP के रिटर्न्स कभी भी लीनियर होंगे ही नहीं। अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हम बात कर रहे हैं ट्वेल्व परसेंट सीएजीआर रिटर्न्स की, हर साल आपको एफडी के जैसे बारह परसेंट रिटर्न मिलते रहेंगे तो कभी नहीं मिलेंगे। चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए, कभी भी आपको नहीं मिलेंगे। इसके लिए मैं आपको एक परफेक्ट एग्जांपल देता हूं बैम्बू का। ये वर्ल्ड की ना टॉलेस्ट ग्रास होती है। सपोज करते हैं आपने आज बैम्बू का प्लांट लगाया और कहा कि चलो मैं पानी डालता हूं आज के दिन, अगले दिन आप आके देखेंगे कुछ नहीं हुआ। एक साल तक आपने रेगुलरली पानी डाला और पानी डालने के बाद अगले दिन आके आप देखते कि कुछ भी नहीं हुआ। एक साल बाद आपको लगेगा कि तो वेस्ट हो गया। सेकेंड ईयर कहा कि अनंत ने कहा था कि हमें टाइम देना है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है। सेकेंड साल आपने पूरे के पूरे साल हर एक दिन डेडिकेशन के साथ बिना कोई वेकेशन गए उस पौधे पे आए और पानी डाला उस बैम्बू के ट्री पे। दो साल बाद कुछ नहीं, तीन साल बाद कुछ नहीं, चार साल बाद कुछ नहीं, पांच साल बाद कुछ भी नहीं। आप बोलोगे कि अनंत पाँच साल हो गए नील बट्टा सन्नाटा, ये क्या किया आपने हमारे साथ? पर अगले समय से आप देखोगे पाँच साल एक दिन में आपको एक हल्का सा प्लांट ऊपर आता हुआ दिखेगा। अगले 25 से 30 दिनों में, मैक्सिमम अगले 50 दिनों में आपका ये प्लांट जो बैम्बू ट्री है, वर्ल्ड का टॉलेस्ट है, आपकी हो जाएगा 100 फीट से ऊपर का। ये होता है पावर ऑफ कंपाउंडिंग और ये होता है non linear returns. Equity market में भी काफी लोगों ने ये गलती करी, 2015 से 2020 तक SIP करी, 2020 में स्टॉक मार्केट में क्रैश आया, उस समय हम आगे SIP के रिटर्न्स देखने और कहा कि हमारे पांच साल के रिटर्न्स नेगेटिव, चले हम यहां से SIP is a scam. पर अगर हम वापस मार्च 2020 से सिर्फ एक साल और रुक जाते, कोई सा भी multi cap, large cap, flexi cap fund आप उठा के देख लीजिए, 50% से लेके 100% के रिटर्न्स आपको मिल चुके थे। पर हम तो कंपेयर करते हैं जिस समय सबसे बुरा समय होता है। हम इक्विटी मार्केट में या SIP करने आते हैं जिस समय हर कुछ हमें ग्रीन दिखता है, पिछले तीन साल के रिटर्न्स अमेजिंग, और हम रिटर्न्स को वापस कंपेयर करने आते हैं जिस समय स्टॉक मार्केट में क्रैश होता है। अभी भी बिकॉज मार्केट में थोड़ी सी वॉलेटिलिटी चल रही है, ऐसे इन्वेस्टर जिन्होंने पिछले छह महीने में या साल भर में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया था, वो आ गए अपने इन्वेस्टमेंट चेक करने। एक साल हो गया अनंत हमें SIP करते हुए कुछ हुआ ही नहीं। भैया नहीं होगा अगले दो साल भी। आपको ये माइंडसेट प्रिपेयर रखना है कि अगर आप SIP में बड़ा पैसा कमाना चाहते हैं तो टाइम तो देना पड़ेगा। चलिए मैं आपको एक और बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं। 2003 से लेके 2007 ये इंडियन मार्केट की हिस्ट्री का सबसे अच्छा ईयर है। इनसे अच्छी ईयर अभी तक नहीं हुआ और इन्हें हम कहते हैं मदर ऑफ बुल मार्केट। इन समय में भी आपके सामने टेक्निकल चार्ट प्रेजेंटेड है तीन तीन बार। एक बार देखिएगा आप, 2003 और 4 के बीच में 24% का करेक्शन था, 2005 के आसपास अगेन 10% का करेक्शन था, 2005 में ही वापस से 10% का करेक्शन आया था और 2006 में 30% के आसपास का करेक्शन था। मतलब आप देखेंगे टोटल छह बार सबसे अच्छे चार सालों में भी जहां पे इंडेक्स 3000 से बढ़ता बढ़ता 21,000 पहुंच गया, सात गुना हो गया था इंडेक्स, वहां पे भी चार बार से लेके छह बार आपको मेजर करेक्शन और जर्क देखने को मिले। तो अभी के समय में हम बात करें तो आपको मिलेगा, it is part of the game. ये आपके लिए एक रोलर कोस्टर राइड के जैसे है। जब आप रोलर कोस्टर राइड में बैठते हैं, जैसे ही बीच में होता है और सबसे डिफिकल्ट पार्ट होता है, एकदम आप टॉप पे जाके खड़े होते हैं और नीचे आपकी पूरी स्लाइड जाने वाली होती है, हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं। पहला, हम थोड़ा सा फाइट करें अपने डर के साथ और उस रोलर कोस्टर राइड में बैठे रहे। दूसरा, हम वहां से फ्लाइट ले ले, मतलब या तो हम फाइट करें या फिर हम फ्लाइट ले ले, या तो हम भाग ले या फिर हम भाग ले। अगर आप वहां पे फ्लाइट लिए, मतलब वहीं से आप सीधा कूद गए, आप सोच सकते हैं रोलर कोस्टर राइड में आपके साथ क्या होगा। आप बाद में बोलेंगे कि SIP एक बहुत बड़ा SCAM है। दूसरा ऑप्शन होता है थोड़ा सा डर पे काबू करिए, अपनी जर्नी को कंप्लीट कीजिए। जिस समय आपको रिटर्न्स कंपेयर करने की इच्छा हो, मार्केट अच्छा हो, उस समय कंपेयर करिएगा। उस समय अगर आपको रिडम्पशन करना हो, पोर्टफोलियो में कुछ मेजर चेंजेस करना हो या फिर प्रॉफिट बुकिंग करनी हो, ये अच्छे समय में होती है, ध्यान रखिएगा। और अननेसेसरी मार्केट के बॉटम पे आके ये मत बोलिएगा कि पिछले पांच साल के रिटर्न्स मेरे जीरो हो गए, क्या ही किया मैंने SIP. ये हो गया है दो इंपॉर्टेंट पॉइंट।
सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इक्विटी SIP के रिटर्न्स आपके नॉन लीनियर रहेंगे। अगर आप इसे डाइजेस्ट नहीं कर सकते तो बेटर है SIP करिए ही मत। अब चलते हैं थर्ड पॉइंट पे। थर्ड पॉइंट को एक्सप्लेन करने के लिए एक रियल लाइफ एग्जांपल वापस है। हम बात कर रहे हैं नेपोलियन की, जो एक फ्रेंच एम्परर थे। पूरी दुनिया पे वो काबू करना चाहते थे, पूरी दुनिया पे वो रूल करना चाहते थे। वो अपने अंतिम पड़ाव यानी कि वेलिंगटन पे पहुंच गए लड़ाई लड़ने के लिए। उन्हें लगा यार वेलिंगटन छोटी सी जगह है, हमारी सेना के सामने क्या ही कुछ होगा। उन्होंने पूरा प्लान बनाया कि सुबह अपन सीधे चलेंगे सात बजे, दो घंटे में सारा काम निपटा निपटो के वापस आ जाएंगे और ये शहर को हम जीत चुके होंगे। पर हुआ ये कि जिस दिन लड़ाई होनी थी उसकी रात में बहुत बारिश आ गई और बड़ी तबाही मची। इतनी बारिश आ गई कि उनके सोल्जर्स सो नहीं पाए। उन सभी सोल्जर्स ने कहा कि महाराज जी अभी हमें सोने दो, हम दिन में चलेंगे, वैसे दो घंटे का काम है ना, चलेंगे दो तीन बजे आराम से, दो घंटे में काम निपटाएंगे और वापस आ जाएंगे, अभी हमें सोने दो। बट नेपोलियन ने कहा आज है तो राज है, आज नहीं तो कभी नहीं। उन्होंने अपने सोल्जर और हेड्स को कन्विंस किया कि नहीं, हम वेट नहीं करेंगे, अभी करेंगे अटैक और अभी ही जीतेंगे और अपने सपने की ओर चल बनेंगे। पर हुआ ये कि कन्विंस करने के समय में तीन से चार घंटे का समय लग चुका था और तीन चार घंटे का डिले हो गया था। अटैक अब सुबह होने की जगह दोपहर में जाके अटैक होता है और इस समय तक वेलिंगटन ने अपने दोस्त पर्शिया को उनकी हेल्प करने के लिए बुला लिया था। यहां से नेपोलियन ने वेलिंगटन पे अटैक किया, पीछे से पर्शिया हेल्प करने आ गया और नेपोलियन एक ऐसी बैटल जो सिर्फ दो घंटे का मामला थी हार जाता है। तीन घंटे की कॉस्ट, एक सपना पूरा नहीं हो पाया कि हम पूरी दुनिया पे राज करेंगे। एक छोटी सी बैटल, एक छोटा सा राज्य जिससे जीतना सिर्फ दो घंटे का मैटर था, हार जाते हैं और ये कॉस्ट होती है डिले करने की। इक्विटी SIP में भी यही काम है। अगर आप वेट कर रहे हैं कि आप SIP स्टार्ट करेंगे जिस समय आपको सारी की सारी पॉजिटिव न्यूज मिलेगी, चाहे वो गवर्नमेंट की तरफ से हो, आरबीआई की तरफ से हो, इंटरनेशनल के मैटर में हो, सब कुछ आपको पॉजिटिव मिलेगा, तो अच्छी न्यूज और अच्छे भाव आपको साथ नहीं मिलते। आप कभी शुरू ही नहीं कर पाएंगे। हमेशा कुछ ना कुछ दिक्कत या कुछ ना कुछ कंफ्यूजन तो चलता ही रहेगा। रीजन बदल सकता है पर कंफ्यूजन हमेशा चलेगा। अगर आप एक परफेक्ट टाइम का वेट कर रहे हैं तो आप सिर्फ वेट करते रहेंगे और जिस समय मार्केट अपना टॉप बना रहा होगा, पिछले एक महीने, छह महीने, एक साल, तीन साल, पांच साल, सारे रिटर्न्स आपको बहुत अच्छे दिखेंगे। आप उस समय इन्वेस्ट करेंगे और छह महीने बाद बोलेंगे कि अनंत SIP तो एक बहुत बड़ा SCAM है। अगर आप इक्विटी mutual fund में इन्वेस्ट करने के लिए हमारी टीम की कोई भी हेल्प चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक और हेल्पलाइन नंबर मिल जाएगा। डीमैट अकाउंट नहीं है उसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और इन तीनों पॉइंट्स का ध्यान रखिएगा। अगर आपके पास पावर ऑफ कंपाउंडिंग को काम करने के लिए, देने के लिए वक्त नहीं है, पेशेंस नहीं है, तो इक्विटी SIP मत करिए। अगर आप नॉन लीनियर रिटर्न्स नहीं देख सकते, अगर आपको स्टेबल रिटर्न्स देखने की एफडी के जैसे रिटर्न्स चाहिए मुझे, तो इक्विटी SIP मत कीजिए। अगर आप सिर्फ परफेक्ट समय का वेट कर रहे हैं और जिस समय सब कुछ अच्छा दिखेगा उसी समय इन्वेस्ट करेंगे, अच्छा है इन्वेस्ट ही मत करिए, क्योंकि आप एक गलत एक्सपेक्टेशंस के साथ इक्विटी एसआईपी करेंगे और इन दी एंड कहेंगे कि अनंत काश आपका वीडियो हमने चार साल पहले देख लिया होता, इक्विटी एसआईपी एक्चुअली SCAM है, जो आपने कहा था वो बिल्कुल सही था। अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। Happy learning and I will see you very soon. अब आप कमेंट भी कर सकते हैं आपका एक्चुअल ओपिनियन क्या है इस कंप्लीट वीडियो के बारे में।